सो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग अभी सुबह का बज रहा है दस। आ, हम लोग जा रहे हैं अभी sai mandir. तो सोचा यहीं से ब्लॉग का शुरुआत करते हैं आप लोगों को भी घुमाते हैं sai mandir renukoot का। तो यहाँ पे हम लोग आए हैं ये गाड़ी में हवा ले रहे हैं हवा कम है। हम सुबह ब्लॉग नहीं शुरुआत कर पाए क्योंकि बहुत लेट से उठे और आज मेरे को घर में भी पूजा करना था और फटाफट से सारा काम भी निपटाना था। तो सारा काम ही करने लगे तो ब्लॉग का शुरुआत नहीं कर पाए थे। आ, तो अभी अब हम जा रहे हैं मंदिर तो सोचा कि अब यहाँ से फ्री हो गए हैं तो ब्लॉग का शुरुआत करते हैं। आप लोगों को भी दर्शन करा देते हैं sai mandir का। तो चलिए हम दिखाते हैं आप लोगों को renukoot का sai mandir.
तो फ्रेंड्स देखिए हम लोग आ गए हैं sai mandir. तो ये है sai mandir और यहाँ पे मतलब ऐसे सीधे ही एंटर होते ही सीढ़ी है यहाँ पे और यहीं पे ये साइड में रखते हैं चढ़ाने के लिए तेल और सब। यहाँ पे सम शनि जी का भी मंदिर है तो वहाँ तेल वेल चढ़ाने के लिए थोड़ा मोड़ा रखती हैं, यहीं जो पूजा करवाती हैं वहीं। और यहाँ के जो पंडित जी थे वो चले गए हैं कहीं और। आ, नहीं तो पहले यहाँ पे एक पंडित जी रहते थे, अभी पंडित जी नहीं हैं, एक लेडीज़ हैं वहीं पूजा वूजा करवाती हैं सब। तो ये देखिए ये हैं हम लोग के sai baba renukoot का sai mandir. तो बहुत ही बढ़िया है, छोटा में है, बहुत बढ़िया। और इधर खड़ाऊ रखा हुआ है और अब हम लगाएंगे यहाँ पे दिया। आज जैसा हम बताए आप लोगों को मेरा व्रत है, बताएं कि नहीं पता नहीं। <laughs> तो आज मेरा guruwarvrat है तो हम अपना घर में पूजा करके फिर उसके बाद यहाँ आए हैं, यहाँ साईं जी के यहाँ दिया जलाने। ऐसे तो हम शाम को आते हैं हमेशा, लेकिन इनका शाम को ड्यूटी है ढाई बजे से ही, तो फिर ये चले जाएंगे ड्यूटी, तो फिर हम आ नहीं पाएंगे, इसलिए हम लोग सुबह ही आ गए हैं घर में पूजा करने के बाद। और ये हनुमान जी का मंदिर है, ये शंकर जी का मंदिर है और ये है शनि जी का मंदिर, मतलब हाँ छोटा सा मंदिर, यहीं पे तेल वेल चढ़ता है। तो बस ये है छोटा सा मंदिर साईं जी का है, वो उसी के पीछे ये सब मंदिर है। उसके बाद फिर इधर से आके मतलब चारों तरफ से बरामदा है, बीच में sai mandir है, तो हम लोग वहाँ से आ गए। और ये है डीसी लेविस स्कूल, जहाँ बिट्टू किट्टू पढ़े हैं छोटे से लेके एकदम बड़े तक। तो ये है उन लोग का स्कूल। आ, तो हम लोग जब शाम को यहाँ जाते हैं ना sai mandir, तो वहाँ खिचड़ी मिलता है, हर बीफे को वहाँ पे खिचड़ी का प्रसाद बंटता है। तो आज तो हम लोग सुबह में ही गए थे इसलिए नहीं मिला, नहीं तो शाम को खिचड़ी का प्रसाद मिलता है। और ये देखिए जो आ, पीला और रेड में दिख रहा है, ये है हम लोग का काली माई, काली माता का मंदिर है, काली माई का मंदिर renukoot का। और ये है हम लोग का renukoot का बाज़ार, बहुत ही अच्छा renukoot market है। और आज बाज़ार का दिन नहीं है, फिर भी देखिए सब सब्जी ले लेके देहात के आके बैठे हैं, बेच रहे हैं।
सो फ्रेंड्स, यहाँ जितना फ्रेश सब्जी हम लोग को मिल जाता है ना, उतना फ्रेश किसी भी शहर में नहीं मिलेगा। यहाँ पे बिना सुई दवाई वाला एकदम फ्रेश सब्जी मिलता है, एकदम ताज़ा ताज़ा सब्जी मिलता है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा ही इन लोग के खेत में निकलता है, तो थोड़ा थोड़ा ही लेके दो किलो, चार किलो, पाँच किलो जितना भी नेनुआ हो गया, चाहे कोई भी सब्जी हो गया, लेके आके बैठ जाते हैं। इन लोग को रोज़ कमाना है, रोज़ खाना है, तो बहुत ही फ्रेश सब्जी मिल जाता है यहाँ पे। हम लोग को साग सब्जी का कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही बढ़िया और हर कुछ मिलेगा जो कि हम लोग गांव में अपने नहीं खाए होंगे वो यहाँ सच बता रहे हैं। जैसे कि उदाहरण में वही ले लीजिए, जैसा कि हम सुरवारी का जो साग दिखाए थे आप लोगों को, हम लोग के गांव में बिल्कुल कोई जानता भी नहीं और हम renukoot में आके खा लिए। तो ये है हम लोग का renukoot.
सो फ्रेंड्स, हम आ गए घर और अभी बज रहा है सुबह का ग्यारह और अब चल रहे हैं, भूनेंगे कुछ मूंगफली वूंगफली खाएंगे। और आज है मेरा व्रत, गुरुवार। सो फ्रेंड्स, हम घर में पूजा करके गए थे आ, मंदिर, और सुबह का हम ब्लॉग नहीं बना पाए क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी काम था और सो के भी लेट से उठे। जल भरने के लिए शीतला मंदिर गए थे क्योंकि जल भर नहीं पाए थे और बारिश हो रहा है तो सारा कपड़ा गमछा यहाँ, एक गमछा वहाँ, और इसके ऊपर ये <laughs> बेडशीट धुले थे, उसका पिल्लो कवर, बेडशीट तो वहाँ रख दिए हैं, रात भर फैला के रखे थे, सूख गया है। बारिश में बहुत दिक्कत हो जाता है। तो चलिए बनाते हैं कुछ फलाहार में। सो फ्रेंड्स, अब थोड़ा नाश्ता करेंगे, तो उसके लिए ये मूंगफली भूनेंगे, मूंगफली खाएंगे। दही भी है, दही खाएंगे, लेकिन खाली पेट दही खाते हैं ना तो वो अजीब नशा एकदम कर देता है, जैसे पता नहीं कितने बोतल का नशा कर लिए, <laughs> एकदम दारू वाला नशा चढ़ जाता है। तो इसलिए हम खाली पेट दही नहीं खाते हैं। ये मूंगफली भून लेंगे, मूंगफली खाएंगे, उसके बाद फिर दही खाएंगे। और ये मूंगफली हम बालू या कुछ नहीं डाले, ऐसे मेरा भुना जाता है एकदम बढ़िया से। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा मूंगफली एकदम बढ़िया से भुना गया है। और ये है सेला नमक और नींबू और ये हरा मिर्च। अब इसको इससे लगा के मूंगफली से खाएंगे। ये मिर्ची और ये वाला नमक लगा के मूंगफली खाइए ना तो बहुत ही मतलब टेस्टी लगता है। और व्रत में मिर्चा खाने के बाद एकदम मतलब एकदम मन एकदम अच्छा हो जाता है। तो बस अब हम ये चल रहे हैं, थोड़ा टीवी देखेंगे और ये खाएंगे।
सो फ्रेंड्स, हम मूंगफली खा के उसके बाद थोड़ा लेटे हैं, फिर मेरा लाइव आने का टाइम हुआ, लाइव आए, फिर उसके बाद इसके पापा ड्यूटी चले गए और हम सो गए। और उसके बाद उठे हैं तो देखे बारिश हुआ पड़ा था यहाँ पे बाहर में, तो हम लोग के यहाँ ना बहुत बारिश हो रहा है और जहाँ होना चाहिए गांव में बिल्कुल नहीं हो रहा है। गांव में हम लोग का खेत में धान लग रहा है, मशीन से सारा भराई हो रहा है खेत, उसके बाद ही धान लग रहा है। तो ऐसा भगवान जी कर रहे हैं। और फ्रेंड ये ड्यूटी गए हैं तो वहाँ से अभी हमको फ़ोन किए कि इनका कल और परसों दो दिन मॉर्निंग ड्यूटी लग गया है। प्लांट में कोई इमरजेंसी आ गया है तो उसमें दो दिन इनका मॉर्निंग लग गया है। तो जब इनका मॉर्निंग ड्यूटी आता है तो हम सारा अपना तैयारी शाम को ही कर लेते हैं सुबह खाना बनाने का। तो ये मेरे यहाँ ले आए थे कोहड़ा, तो सोचा कल कोहड़ा का ही सब्जी बनाते हैं। आ, तो ये मतलब कोहड़ा का सब्जी बनाने के लिए हम इसको काट लेंगे शाम को ही। जैसा हम बताए कि सुबह का खाना बनाने के लिए हम शाम को ही तैयारी कर लेते हैं तो सुबह के लिए हमको बहुत सहूलियत मिल जाता है, बहुत ही आराम से हम काम कर पाते हैं, भागम भाग नहीं रहता। मतलब ज़्यादा एकदम जब सारा कुछ सुबह ही करना होता है ना तो बहुत लेट होता है, और जब लेट जितना लेट होता है उतना ही पारा चढ़ता है <laughs> मेरा। तो टाइम से मेरा काम हो जाए तो मेरे को बहुत ही संतोष मिलता है, तो बहुत ही तसल्ली हो जाता है। तो इसीलिए हम शाम को ही सारा अपना प्रिपरेशन कर लेते हैं खाना बनाने का। और ये उनका टिफ़िन भी है जो कि एक हफ़्ता पहले ही धुल के रखे थे, लेकिन इसको फिर से धुल के रखेंगे क्योंकि इसमें कल खाना देना है। तो एक हफ़्ता पहले का धुला हुआ है तो इसमें मन नहीं भरता, इसको फिर से धुलना ही पड़ता है। और दो चार ठो बर्तन था, ग्लास, कटोरी, यही सब, तो इसको हम धुल लेंगे। जैसा हम बताए ना, जब इनका मॉर्निंग ड्यूटी आता है तो मेरे को शाम को बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, लेकिन सुबह में बहुत आराम हो जाता है। ये सब काम हम शाम को ही करके रख लेते हैं तो सुबह के लिए बहुत ही आराम हो जाता है, बहुत ही फटाफट से मेरा खाना बन जाता है। और आज गुरुवार मेरा व्रत है तो साईं जी के व्रत में एक अन्न शाम को खाया जाता है। तो ये हम एक ठो लिट्टी लगाए हुए हैं, इसको सेकेंगे हम हीटर पे। और हीटर पे अभी हम चढ़ाए हैं आलू, कोहड़ा तो काट लिए थे, आलू उसमें सोचे उबाल के डालेंगे। आ, जैसा कि हम आप लोगों को बताए ना, कल बनाएंगे बिना प्याज और लहसुन का कोहड़ा का सब्जी। मेरा मन कर रहा था भंडारे वाला सब्जी बनाने का, तो वही बस कल बनाएंगे बिना लहसुन प्याज का कोहड़ा और आलू का सब्जी और चना का। तो चना भिगा दिए हैं और ये आलू भी रख दिए थे हीटर पे जो कि पक चुका है। अब इसी पे हम अपना लिट्टी लगा लेंगे। एक बड़ा लिट्टी है, एक में तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, मेरा लिट्टी सेक गया था और हम खा रहे हैं लिट्टी और दही। आ, और उसके बाद अब उनको, उनके लिए मतलब किट्टू के पापा के लिए रोटी सेक, रोटी सेकेंगे और कुछ का भी भुजिया उजिया बना देंगे। अभी वो कॉल नहीं किए हैं, बोले थे कॉल करेंगे तब खाना बनाना, क्योंकि इमरजेंसी है तो रुकना भी पड़ सकता है शायद, तो इसीलिए अभी हम कुछ बनाए नहीं हैं, आटा तो गूँथ के रखे ही हैं। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा सुबह से रात तक का ब्लॉग। अगर ये ब्लॉग आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।